मुलेठी पाउडर या जो आज आप सभी को इस वीडियो में एक स्किन पॉलिशिंग ट्रीटमेंट बताऊंगी जो कि बहुत ज़्यादा एफेक्टिव है और इस होम रेमडी में यूस किये गए इंग्रीडियंट्स भी सारे नाच्रल है और बहुत ही ज़्यादा एफेक्ट या जिसको हम लिकॉराइस पाउडर भी एते हैं इसके बाद आपको चाहिए कॉफी पाउडर फिर आपको चाहिए बेसन या ग्राम फ्लॉब उसके बाद आपको चाहिए ऐलोवइर जेल यहाँ पर मैंने रेडी में रेडिमेट ऐलोवगर जेल यूस किया है बट अगर यदर एक चमबच मुलेठी पावडर या लिकोराइस पावडर को टालिए फिर लास्ट में एक चमबच कॉफी पावडर डालकर आप इन तीनो इंग्रीडियנס को अच्छे से मिक्स कर लीजिए ताकी आप इन एक चमच एलोवरे जेल डालिए और लास्ट में आप इसके अंदर आदा नीम्बू नी चोड़ दीजिए और अगर आपकी ड्राय स्किन है तो आप नीम्बू की जगह कच्य दूद यानी रॉब मिल्क कभी यूज कर सकते हैं और आप सबी इंग्रीडियंट्स डालने के बाद आप इन सब को अच्छे से मिक्स कर लीजिए ताकि ये सबी इंग्रीडियंट्स एक दूसर के साथ अच्छे से मिक्स हो जाएं और एक स्मूथ पेस्ट बनाएं और सभी इंग्रीजिन्स अच्छे से मिक्स करने के बाद आपकी स्किन पॉलिशिंग होम रिमिडी रेडी है और वह कुछ इस तरह दिखेगी और स्किन पॉलिशिंग ट्रीटमेंट को यूस करना भी बहुत इजी है आपको सबसे पहले इस पेस्ट को अपने फेस और नेक पर अपलाई करना है और जेंडली स्क्रब करना है तीन से चार मिनिट के लिए और आप इस होम रिमिडी को अपने फेस और नेक के साथ साथ अपनी फुल बाड़ी पर भी यूज़ कर सकते हैं अच्छे से स्क्रब करने के बाद आप इसको ऐसे ही 나올 दस से 15 मिन्ट की सोखने के लिए छोड दीजिए या तो आप इसी पेस्ट की एक थे टल्यार अपनी स्किन पर लगा सकते हैं फिर उसको 15-20 की लिए सूकने के लिए छोड सकते हैं और जब वो अच्छे से सूख जया तो आपने स्किन को नॉर्मन पानी से धो कर पैड़र और मॉस्चराइज कर लीजिए और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सिर्फ एक ही इस्तमाल से इस होम रेमीडी के मेरा लेफ्ट हैंड राइट हैंड से कितना ज़दा फ्यार ग्लोइंग और रेडियंट हो चुका है और यह स्किन पॉलिशिंग क्रीटमेंट आपके संटन आकने ब्लेंशिज और डाक स्पॉट्स को भी तुरन दूर करता है और आपके स्किन को लाइटर वाइटर ग्लोइंग और रेडियंट बनाता है और अगर आप इस होम रेमीडी से बेस्ट रिजल्स चाहते हैं तो आपको यह स्किन पॉलिशिंग क्रीप्मेंट हफते में दो से तीन बार यूज़ करना होगा तो आज के लिए बस इतना ही और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक और शेयर करना न भूले और आप मेरे चानल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं फ्यूचर में बहुत सारी ईजी और एफेक्टिव होम रेमीडीज देखने के लिए